Hello friends, welcome to my channel Attractiveloops. तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज ही बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत डिज़ाइन लेकर मैं हाज़िर हुई हूँ। तो फ्रेंड्स, लड़कियों के लिए ये डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। एक साल से लेकर 10-11 साल तक की लड़कियों के लिए आप इस डिज़ाइन से कुछ भी बना सकते हैं। फ़्रॉक बना सकते हैं, श्रग बना सकते हैं, जैकेट बना सकते हैं। फ्रेंड्स, स्कार्फ और स्टॉल वगैरह के लिए, पिलो कवर के लिए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत डिज़ाइन है ये। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका कुछ आपको बनाकर बताऊं तो कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइएगा। और आप अगर इस डिज़ाइन को बनाना चाहते हैं तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान पैटर्न है ये। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन प्रेस करके ऑल ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना नहीं भूलिएगा, उसी से मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो मेरे चैनल पर एक बार ज़रूर आकर देखें, आपको मेरा काम ज़रूर पसंद आएगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये ऊन है जो मैं इसके लिए यूज़ करने वाली हूँ, उस वाल का बोल है ये। तो इसको हम इस पैटर्न के लिए यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इस तरह से ऊन पर हम एक बल लगाएंगे क्रोशिया से। ये देखिए चौदह नंबर का क्रोशिया है ये मेरे हाथ में, और इसमें से हम अपनी ऊन को निकाल लेंगे। इस लूप में से हम अपनी ऊन को निकाल लेंगे और इस धागे को खींच कर टाइट कर देंगे। तो ये हमारी स्टार्टिंग में स्लिप नॉट एक लग जाती है, ठीक है। अब हम अपनी चेन बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, एट के मल्टीप्लाई में हमें चेन बनानी है, ठीक है। तो मैं सात बार इस डिज़ाइन को बनाऊंगी, तो मैं आठ आठ करके सात बार अपनी चेन बना लूँगी। उसके बाद में एक चेन हम एक्स्ट्रा बनाएंगे। तो फिफ्टी सेवन चेन्स मैं अपनी कंप्लीट कर लूँगी। ये देखिए फिफ्टी सेवन चेन्स मैंने अपनी बना ली हैं, ठीक है। अब हम इसमें एक चेन और बनाएंगे, टर्निंग चेन है ये हमारी। अब ये जो क्रोशिया से दूसरी वाली चेन है, एक छोड़कर दूसरी वाली चेन में हम क्रोशिया डालेंगे, इस वाली चेन में, और एक सिंगल क्रोशिया हमें इसमें बनाना है, ठीक है। ये एक सिंगल क्रोशिया हमने बना दिया है। अब हम इसके ऊपर नौ चेन बनाएंगे। ये नौ चेन हमारी बन गई हैं। अब हम नीचे वाली सात चेन स्किप करेंगे और आठवीं चेन में क्रोशिया डालेंगे। ये आठवीं चेन है हमारी, इसमें हम क्रोशिया डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया हम इसमें बना देंगे। ये हो गया। अब हम आठ चेन बनाएंगे। ये आठ चेन हमारी बन गई हैं। अब हम फिर से नीचे से सात चेन स्किप करेंगे और आठवीं चेन में, ये आठवीं चेन है, इसमें हम क्रोशिया डालकर एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। अब फिर से हमें नौ चेन बनानी है, ठीक है। तो एक बार हमने नौ चेन बनाई है, फिर आठ बनाई है। अब हम फिर से नौ चेन बना रहे हैं और इसको हम एक सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइन करेंगे, सात चेन स्किप करके। उसके बाद में फिर से हम आठ चेन बनाएंगे। तो इसी तरह से एक बार नौ, एक बार आठ, एक बार नौ, एक बार आठ और आखिर में जो बनेंगी हमारी वो नौ चेन बनेंगी। तो इसी तरीके से मैं ये रो अपना कंप्लीट कर लूँगी, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से ये जुड़ेंगे और ऐसे ही दिखाई देंगे। तो मैं ये कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए सारी चेन्स मैंने बना ली हैं। ये आखिर में हमारी आठ चेन बची हैं, तो इसमें आठवीं चेन में हम यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे, ठीक है। और ये आखिर में जो हमने बनाई है नौ चेन है, तो इतनी देखिए सात बार हमने ये चेन अपनी बनाई है, नौ आठ नौ आठ नौ आठ नौ, इस तरीके से। अब नौ चेन हम यहाँ पर बनाएंगे स्टार्टिंग में, ठीक है। ये हमारी नौ चेन बन गई। अब हम क्रोशिया के ऊपर दो बार बल लगाएंगे और इस पीस को पलट लेंगे। और ये देखिए सिंगल क्रोशिया से अलावा जो दो चेन है हमारी, इसको हम स्किप कर देंगे। तीसरी वाली चेन में हम यहाँ पर एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो चेन में क्रोशिया डालकर पहले दो लूप्स में से निकालेंगे, फिर दो लूप्स में से निकालेंगे और उसके बाद में फिर दो लूप्स में से निकाल देंगे। तो ये तीन बार हमने क्रोशिया निकाला है, ये ट्रिपल क्रोशिया कहलाता है। उसके आगे वाली चेन में भी हम एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। पहले दो बल में से निकालेंगे, फिर दो बल में से निकालेंगे, फिर ये दो हैं इसमें से भी निकाल देंगे। इस तरीके से पांच ट्रिपल क्रोशिया हमें बनाने हैं एक एक चेन में। फ्रेंड्स वीडियो लाइक नहीं की है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, बहुत ही खूबसूरत पैटर्न है ये। ये फोर्थ ट्रिपल क्रोशिया है हमारा और ये फिफ्थ ट्रिपल क्रोशिया हम अपना बना लेंगे। ये देखिए पांच कंप्लीट हो गए। अब हम पांच चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच। अब हम क्रोशिया के ऊपर एक बार ऊन लेंगे और नीचे वाली, ये देखिए ये जो हमारा सिंगल क्रोशिया है जहां हमने चेन को जॉइंट किया है, इस वाले सिंगल क्रोशिया से दो चेन छोड़कर तीसरी चेन में हम क्रोशिया डालेंगे और एक डबल क्रोशिया हम यहाँ पर बनाएंगे। डबल क्रोशिया की हाइट हमें ज़्यादा नहीं देनी है, ठीक है। उसके बाद दो ही चेन बनाएंगे, क्रोशिया के ऊपर ऊन को ले लेंगे और दो चेन स्किप करेंगे नीचे वाली, तीसरी चेन में एक डबल क्रोशिया और हम बनाएंगे। इसको भी हमें ज़्यादा ऊंचा नहीं बनाना है, ठीक है, छोटा ही डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। अभी देखिए दो चेन हमारी आगे बाकी हैं, तो यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे। और अब फ्रेंड्स ध्यान से देखिएगा हमें क्या करना है। ये देखिए ये एक चौकोर बॉक्स हमारे पास ये बन गया है, ठीक है। तो इसके चारों तरफ हमें काम करना है, चारों साइड पर हमें एक एक पत्ती बनानी है। तो इसके लिए हम यार्न ओवर करेंगे और जो पहली वाली साइड है इसके ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये दो हो गए, ये तीन हो गए और ये एक और चार हो गए, ठीक है। अब हम तीन चेन बनाएंगे और इसी साइड पर जिस पर हमने क्रोशिया डबल क्रोशिया बनाए हैं इस पर हम एक सिंगल क्रोशिया के साथ इसको जॉइन करेंगे। अब हम अपनी दूसरी वाली साइड को पकड़ेंगे, ठीक है, और इसमें हम पहले एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये एक सिंगल क्रोशिया हमारा बन गया। अब हम तीन चेन बनाएंगे। इसके बाद में अब इस साइड पर भी हमें चार डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। अब फिर से हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, और इसी वाली साइड पर सिंगल क्रोशिया से हम इसको जॉइन कर देंगे, ठीक है। अब स्क्वायर की तीसरी साइड हम पकड़ेंगे, ये देखिए इस तरह से। इसमें पहले हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे, अब तीन चेन बनाएंगे, अब चार डबल क्रोशिया हमें इस पर बनाने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। अब यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे और इसी वाली साइड पर हम इसे पहले सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइन कर देंगे। अब हम अपनी फोर्थ साइड पकड़ेंगे, ये वाली जो कि ऊपर की तरफ हमारी आ रही थी, जो दो चेन हमने बनाई थी डबल क्रोशिया के बीच में जो हमने दो चेन बनाई थी वो वाली साइड है ये। इसके ऊपर हमें पहले सिंगल क्रोशिया के साथ इसको ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए ऊपर वाली साइड है ये, ठीक है। दो चेन यहाँ पर बनी हुई हैं। इसके ऊपर पहले हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे। अब इसी के ऊपर हम तीन चेन बनाएंगे और चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार। अब तीन चेन बनाएंगे। अब इसी वाली साइड पर इसको भी हम सिंगल क्रोशिया के साथ जॉइन कर देंगे। तो ये चार पत्तियाँ बनकर हमारी रेडी हो गई हैं बॉक्स के चारों तरफ, ठीक है। और पहला फूल हमारा यहाँ पर ये बन गया है। इसको थोड़ा ठीक कर लेंगे हाथ से। इसके बाद में हम पांच चेन बनाएंगे। ये पांच हो गई। अब आप देखिए इस तरह से ये दिखाई देगा। चार पत्ती का फूल हमारा ये पहला बन गया है। पांच ट्रिपल क्रोशिया स्टार्टिंग में हमने बनाए हैं, उसके बाद में हमने यहाँ पर एक फूल बनाया है। अब हम आगे वाली चेन के ऊपर काम करेंगे। तो पहले ये देखिए सिंगल क्रोशिया है हमारा, इसकी दो चेन छोड़कर तीसरी चेन में हम एक डबल ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे दो बार और इसके आगे वाली चेन में हम एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो जैसे स्टार्टिंग में पांच ट्रिपल क्रोशिया हमने बनाए हैं, ऐसे ही इस वाली चेन के ऊपर हमें पांच ट्रिपल क्रोशिया बनाने हैं। तो जो नौ चेन है हमारी, उसके ऊपर हमें पांच ट्रिपल क्रोशिया बनाने हैं। बीच के पांच चेन के ऊपर दो दो चेन साइड में हम छोड़ देंगे और जो हमारी आठ चेन बनाई है हमने, उसके ऊपर हमें ये फूल बनाना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल है ये। ये देखिए पांच ट्रिपल क्रोशिया हमारे फिर से बन गए हैं। स्टार्टिंग में बनाए हैं हमने, बीच में फूल बनाया है और फिर से पांच ट्रिपल क्रोशिया बनाए हैं। अब इसके बाद पांच चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, एक बार बल लगाएंगे क्रोशे के ऊपर और ये देखिए अगला वाला जो हमारा सिंगल क्रोशिया है, इसकी दो चेन छोड़कर तीसरी चेन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, छोटा ही बनाएंगे। इसके बाद में दो चेन बनाएंगे और नीचे वाली दो चेन स्किप करके तीसरी चेन में हम एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो यहाँ पर फिर से हमारा एक स्क्वायर ये देखिए बन जाएगा, ठीक है। तो अब आप देखिए ये स्टार्टिंग में हमने यहाँ पर पांच ट्रिपल क्रोशे बनाए हैं, उसके बाद हमने यहाँ पर एक स्क्वायर तैयार किया था, उसके ऊपर हमने फूल बनाया है, फिर पांच ट्रिपल क्रोशे बनाए हैं। अब हम इसके चारों तरफ काम करेंगे और इस फूल को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चारों तरफ चार चार डबल क्रोशे बनाएंगे, यहाँ पर हम पांच ट्रिपल क्रोशे बनाएंगे, इसके ऊपर एक फूल बनाएंगे और यहाँ पर हम पांच ट्रिपल क्रोशे बनाएंगे और इस रो को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए तीन बार हमारे ये फूल इस तरीके से बन गए हैं और ये पांच ट्रिपल क्रोशे आखिर के हमने बना लिए हैं। अब हम तीन चेन बनाएंगे और क्रोशे के ऊपर हम चार बार बल लेंगे, ठीक है। ये चार बल हमने क्रोशे के ऊपर लगाए हैं। अब ये देखिए स्टार्टिंग में जो बिल्कुल पहला सिंगल क्रोशा हमने बनाया था उसमें हम क्रोशा डालेंगे। इसकी जो चेन है सिंगल क्रोशे की, इसमें हम पहले दो लूप्स में से क्रोशा निकालेंगे, फिर दो लूप्स में से निकालेंगे, फिर दो लूप्स में से निकालेंगे, उसके बाद एक बार और दो लूप्स में से। तो ये चार बल हमारे कंप्लीट हो गए। अब ये हमारे आखिरी के दो लूप्स बचे हैं, इसमें से हम क्रोशा निकाल देंगे। ये रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब हम एक चेन बनाएंगे और इस पीस को पलट लेंगे और पहला जो हमने ये पहली जो हमारी चेन है इसमें हम एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पर आठ चेन बनाएंगे, तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चेन बन गई हमारी। अभी जो फूल के बराबर में हमारी पांच चेन बनी हुई हैं, पांच ट्रिपल क्रोशे के बाद दो चेन छोड़कर तीसरी वाली चेन में, ठीक है, पांच चेन के बीच वाली चेन में हम इसको एक सिंगल क्रोशे के साथ ज्वाइन करेंगे। अब हम नौ चेन बनाएंगे।
ये नौ हो गई। अब फूल की जो दूसरी वाली साइड में पाँच चेन है, इसके बीच वाली चेन में हम एक सिंगल क्रोशिया के साथ इसको ज्वाइन करेंगे। ये हो गया। तो ये देखिए, ये स्टार्टिंग में हमने आठ चेन बनाई हैं और यहाँ पर हमने नौ बनाई हैं। इसके बाद में हम आठ चेन बनाएंगे और यहाँ पर ज्वाइन करेंगे, फिर नौ चेन बनाएंगे और यहाँ पर ज्वाइन करेंगे, ठीक है। फिर से आठ चेन बनाएंगे और यहाँ ज्वाइन करेंगे। उसके बाद में हम फिर नौ चेन बनाएंगे और यहाँ पर इधर ज्वाइंट करेंगे। उसके बाद में हम आठ चेन बनाएंगे और उसको बिल्कुल आखिर में यहाँ दो चेन छोड़कर तीसरी चेन के ऊपर हम एक सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए रो हमने कंप्लीट कर लिया है, यहाँ आठ चेन है, ठीक है। उसके बाद में नौ चेन है, फिर यहाँ पर आठ चेन है, फिर ये वाली नौ चेन है, फिर ये वाली आठ है, फिर ये वाली नौ है। अब ये हमारे पास में फिर से आठ चेन है हमारी, ठीक है। तो ये जो पांच ट्रिपल क्रोशे बने हुए हैं, इसके बाद में दो चेन छोड़कर तीसरी चेन में हम एक सिंगल क्रोशे के साथ इसको ज्वाइन कर देंगे। ये हो गया। अब हम नौ चेन बनाएंगे यहाँ पर, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। अब इस पीस को पलट लेंगे और यार्न ओवर करेंगे और ये जो पहली वाली चेन है हमारी, इसमें दो चेन छोड़ देंगे हम पहली, और तीसरी वाली चेन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। अब दो चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो चेन स्किप करके तीसरी चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। तो ये इस तरह से बनेगा। अब आप देखिए फ्रेंड्स, ध्यान से देखिएगा। ये नीचे स्टार्टिंग में हमने यहाँ पर पांच ट्रिपल क्रोशे बनाए थे, उसके बाद फूल बनाया है, ठीक है, चौकोर बॉक्स बनाकर। ये बॉक्स अब हमारा यहाँ पर आ गया है, ये स्क्वायर बॉक्स आपको दिख रहा है। इसके चारों तरफ हम अपना फूल बनाएंगे। फिर इस वाली चेन के ऊपर पांच ट्रिपल क्रोशे बनाएंगे जैसे हमने यहाँ पर बनाए हैं नीचे, ठीक है। इस वाली चेन के ऊपर फूल बनाएंगे और इस वाली चेन के ऊपर ट्रिपल क्रोशे बनाएंगे। तो ऐसे ही जैसे हमने सेकंड रो में काम किया था, सेम वही काम हमें यहाँ पर करना है। सिर्फ सेकंड रो में हमारे तीन फूल बने हुए हैं, इस रो में हमारे चार फूल बनेंगे, ठीक है। तो ये पूरा मैं कंप्लीट करके फिर आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये मैंने कंप्लीट कर लिया है। ये फोर्थ रो हमारे कंप्लीट हो गए हैं और इस रो में हमारे ये चार बार हमने फूल बना लिए हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे। ये तीन चेन हमारी बनी हुई हैं। इसके बाद में हम क्रोशे के ऊपर फिर से चार बल लगाएंगे, ठीक है। अब ये जो हमारे नीचे सिंगल क्रोशिया बना हुआ है ये वाला, इसकी चेन में हम ऊन निकालेंगे और पहले दो बल में से निकालेंगे, फिर दो बल में से निकालेंगे, फिर दो बल में से निकालेंगे, फिर दो बल में से निकालेंगे और अभी दो रह गए हैं, इसमें से भी निकाल देंगे। तो ये हमारा फोर्थ रो यहाँ पर कंप्लीट हो गया है, ठीक है।
तो यहाँ पर स्टार्टिंग में हमने नौ चेन बनाई है और यहाँ पर हमारी तीन चेन और चार बार हमारा ये स्टिच बना हुआ है। अब एक चेन बनाएंगे और इस पीस को पलट लेंगे। अब इस पीस को हम पलटेंगे और पहली चेन में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पर नौ चेन बनाएंगे। तो अब हम वहीं पर आ गए हैं जो हमने अपना बिल्कुल पहला पहला रो बनाया था। 57 चेन के बाद हमने नौ चेन बनाई थी, तो ऐसे यहाँ पर हम नौ चेन बनाएंगे। अब इसको हम ये फूल की दूसरी वाली साइड पर जो पांच चेन है इसके बीच वाली चेन में एक सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइन करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद हम आठ चेन बनाएंगे और उसको ये देखिए नौ चेन बनाई है हमने। यहाँ पर हमने स्टार्टिंग में नौ चेन बनाई थी, उसके बाद आठ बनाई थी, फिर नौ बनाई थी। ऐसे ही हम यहाँ पर अब ये नौ चेन बनाई हैं। फिर इसके बाद में आठ बनाएंगे, यहाँ पर ज्वाइन करेंगे, फिर नौ बनाएंगे, यहाँ ज्वाइन करेंगे, फिर आठ बनाएंगे, यहाँ ज्वाइन करेंगे, फिर नौ बनाकर यहाँ जोड़ेंगे, फिर आठ बनाकर यहाँ जोड़ेंगे और उसके बाद में फिर नौ चेन बनाकर हम अपना आखिरी स्टिच बनाएंगे। तो ये दो चेन छोड़कर तीसरी चेन में हम अपना सिंगल क्रोशिया यहाँ पर बना देंगे। तो ये रो हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चेन सारी मैं बना लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए सारी चेन्स हमने बना ली हैं, सात बार ये बनी हुई हैं। ये नौ चेन है हमारे क्रोशे में। अब ये देखिए नीचे वाली दो चेन छोड़कर फूल के पास जो हमारी दो चेन है इनको छोड़कर तीसरी चेन में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और ये रो हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके बाद में एक चेन बनाएंगे और इस पीस को पलट लेंगे और ये पहली जो हमारी चेन है सिंगल क्रोशे वाली, इसमें हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। अब इसके ऊपर हम नौ चेन बनाएंगे। फ्रेंड्स वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइएगा अगर आप इस पैटर्न से मुझसे कुछ बनवाना चाहते हैं तो। ये देखिए नौ चेन हमारी बन गई हैं। अब ये जो हमारी यहाँ पर दो चेन छोड़कर हम तीसरी चेन में एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो क्रोशे के ऊपर दो बार बल लगाएंगे और नीचे वाली दो चेन छोड़कर तीसरी चेन पर हम एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न ओवर करेंगे दो बार और अगली वाली चेन में हम एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारा सेकंड रो वापस यहाँ पर आ गया है जिसको हम यहाँ पर रिपीट कर रहे हैं, जैसा हमने सेकंड रो बनाया था, ठीक है। नीचे ये देखिए नीचे जो हमने नौ चेन बनाई थी उसके ऊपर ट्रिपल क्रोशिया हमने स्टार्टिंग में बनाए थे पाँच, ठीक है, ये वाले। इसके ऊपर हमने फिर फूल डाला है। अब इसके ऊपर फिर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे पाँच। यहाँ पर हमने नीचे फूल बनाया है, इसके ऊपर ट्रिपल क्रोशिया है। अब हम यहाँ पर फूल बनाएंगे इस वाली चेन के ऊपर। यहाँ ट्रिपल क्रोशिया है, इसके ऊपर फूल है, अब हम इसके ऊपर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ही हमें ये पूरा डिज़ाइन कंप्लीट करना है और पूरा बनाते रहना है। I hope मैं अच्छे से आपको समझा पाई हूँ।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको हमारा आज का ये डिज़ाइन, ज़रूर कमेंट करके आप मुझे बताइएगा। ये देखिए, तीन नीचे फूल हैं, उसके ऊपर चार हैं, उसके ऊपर फिर से ये तीन हैं, इसके ऊपर फिर से चार हैं, ठीक है, इसके ऊपर फिर से तीन हैं। बहुत ही सिंपल और बहुत ही ईजी डिज़ाइन है ये। तो आई होप ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एक बार फिर से कहती हूँ, आपने जिसने भी बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन नहीं क्लिक की है वो कर लीजिए, क्योंकि उसी से मेरी सारी नोटिफिकेशंस आप तक जाती हैं। और जब भी आपको मेरी नोटिफिकेशन मिले तो प्लीज़ वीडियो पर क्लिक ज़रूर किया करें। आप लोगों के सपोर्ट से ही मैं यहाँ तक आई हूँ और आप लोगों का ही सपोर्ट मुझे चाहिए और आगे जाने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं अपना काम करती रहूँ तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को ज़रूर सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई और ब्यूटीफुल चीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। बाय।